Hello dear student, this is Professor Vishal Gupta and our today's topic is over here, distinguish between E business and traditional business. तो चलिए E Business और Traditional Business में डिस्टिंग्विश जाने से पहले थोड़ा सा इसके बारे में हम लोग समझ लेते हैं होता क्या है। देखिए एक सिंपल सी बात है, E Business का फुल फॉर्म ही आपको ऑलरेडी पता है, that is electronic business. Electronic business मतलब ऑनलाइन और इंटरनेट बिजनेस, मतलब ऐसा बिजनेस जिसमें आप इंटरनेट का हेल्प लेते हैं, जहाँ पे आपको बायर और सेलर को इंटरनेट के थ्रू अटैच किया जाता है, लिंक किया जाता है, उसको हम लोग बोलते हैं E Business. और Traditional Business तो आपको बहुत अच्छी तरह से पता है, आप रोज़ जाते हैं किराना शॉप, भाजी वाले के पास, पान वाले के पास, चाय वाले के पास, वो सब क्या हो गया Traditional Business. Traditional मतलब वो पुराने ज़माने का बिजनेस। E Business मतलब जो न्यू मॉडर्न, जो ऑनलाइन जो बिजनेस है, इलेक्ट्रॉनिक बिजनेस है, उसको हम बोलते हैं E Business. तो सिंपल E Business मतलब इंटरनेट के थ्रू जो बिजनेस आप आ, लेते हैं, that is E Business. Traditional Business मतलब जो आपका पुराने ज़माने जो आप फिजिकली जाते हैं दुकान पे, आप राइट साइड में देख सकते हैं, that is your traditional business. तो चलिए अभी हम लोग इसको डायरेक्टली डिस्टिंग्विश में आते हैं कि आखिर दोनों के बीच में क्या क्या डिफरेंस होता है। तो हम लोग देखते हैं E Business and Traditional Business. सबसे पहला टॉपिक है यहाँ पे फॉर्मेशन। फॉर्मेशन मतलब उसको शुरुआत करना, स्टार्ट करना। देखिए E Business शुरू करना बहुत ही आसान है। क्यों बहुत आसान है? सिंपल बात है, एक वेबसाइट क्रिएट करना है, कोई भी क्रिएट कर लेगा, एक छोटा नॉर्मल एक जिसने सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग का काम सीखा वो भी कर लेगा। जबकि वहीं पर Traditional Business चालू करना काफ़ी लेंदी काम है, कॉम्प्लिकेटेड काम है। मैं आपको बताता हूँ कैसे। वेबसाइट किसी सॉफ्टवेयर इंजीनियर को दिया, करके आपको दे देगा चालू। बट आपको Traditional Business चालू करना सबसे पहले समझो, आपको एक मैं सिंपल बात करता हूँ, समझ लीजिए आपको एक दुकान चालू करनी बड़ी सी। सबसे पहले आपको दुकान के लिए जगह ढूंढना है, लाखों रुपए उसका डिपॉजिट रहेगा वो देना है, उसके बाद में उसके रेंट वगैरह का तो ठीक है, बाद में कॉस्ट में हम कवर कर लेंगे। उसके अलावा उसका फर्निशिंग का काम करवाना है, महीनों जाएगा। उसके बाद में उसको सब डेकोरेट करना है, काफ़ी लेंदी काम होता है Traditional Business चालू करना, जबकि ऑनलाइन बिजनेस चालू करना काफ़ी ज़्यादा आसान होता है। See traditional business takes lengthy and complicated procedure to form, काफ़ी ज़्यादा लेंदी होता है, काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड भी होता है। Next, setting up cost. Setting up cost का मतलब सिंपल है, कितना खर्चा लगता है। देखिए E Business चालू करने में कोई बहुत ज़्यादा खर्चा नहीं है, सिंपल है। आपने क्या किया, एक वेबसाइट चालू किया, E Business चालू हो गया। वहीं पर जब आप बात करोगे Traditional Business को चालू करने में बहुत सारा कॉस्ट लगता है, जैसा भी मैंने बताया आपको लाखों रुपए तो खाली डिपॉजिट देना पड़ेगा, फिर पच्चीस पचास हज़ार एक लाख रुपए महीने का भाड़ा देना पड़ेगा, फिर उसके बाद में इतने सारे आप वर्कर रखेंगे, उनका पेमेंट अलग, उनका बोनस, ये सब वो सब, खाना पीना चाय नाश्ता सब अलग खर्चा। तो सिंपल बात है, E Business को चलाने में कॉस्ट बहुत ही कम लगता है, जबकि आपके Traditional Business को चलाना और स्टार्ट करना बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट, बहुत ज़्यादा कॉस्ट लगता है। नेक्स्ट, रिस्क इन्वॉल्व। रिस्क कहाँ ज़्यादा था और यहाँ पे समझ लीजिए, E Business में आपको रिस्क ज़्यादा होता है, जबकि आपको Traditional Business में रिस्क कम होता है। आप बोलेंगे ऐसा कैसे, मैं बताता हूँ कैसे। E Business के अंदर आप कस्टमर को बिल्कुल नहीं पहचानते हैं, आपका उसका कोई भी पर्सनल टच नहीं होता है, कस्टमर कभी भी आपको छोड़ के भाग सकता है, छोड़ के जा सकता है और कभी भी आएगा नहीं। लेकिन यहाँ पे क्या होता है, यहाँ Traditional Business में आप कस्टमर को पर्सनली जानते हैं, जान पहचान होती है, जल्दी आप दो चार पैसे ज़्यादा भी दोगे तो जल्दी वो छोड़ के जाएगा नहीं। See that high risk involve as there is no direct contact between the parties. E business में रिस्क ज़्यादा होता है क्योंकि पार्टीज़ के बीच में कोई भी कॉन्टैक्ट नहीं होता है, पता नहीं, जानते नहीं, पहचानते नहीं। जबकि हम Traditional Business की बात करें तो एक दूसरे को अच्छी तरह से जानते हैं, वह एक दूसरे के साथ आ, उनका एक पर्सनल रिलेशन मेंटेन हो जाता है, इसलिए ये पार्टीज़ आपस में इंटरेक्शन करते हैं, बातचीत करते हैं और इसलिए यहाँ पे रिस्क काफ़ी कम होता है, जल्दी एक दूसरे को धोखा नहीं देते हैं। जबकि E Business में क्या करता है, आप ही जाते हो पच्चीस साइड से कंपेयर करते हो, अमेजॉन पे क्या दे रहा है, अपना फ्लिपो पे क्या दे रहा है, उसके बाद मंत्रा पे क्या दे रहा है, आपको जो अच्छा लगता है आप वहाँ से खरीदते हैं। जबकि आप Traditional Business में ऐसा नहीं होता, एक अपना पर्सनल टच होता है, आप उसी दुकान पर जाते हैं जहाँ पर आपने रेगुलर खरीदते हैं। तो वापस एक छोटा सा मैं रिकैप बोल दूँ इस स्लाइड का। फॉर्मेशन, E Business चालू करना बहुत आसान है, Traditional Business चालू करना काफ़ी ज़्यादा लेंदी और कॉम्प्लिकेटेड होता है। सेटिंग अप कॉस्ट, सेटअप करने का खर्चा कितना जाता है, E Business खर्च करने चालू करने में नॉमिनल खर्चा जाता है बहुत कम, जबकि Traditional Business चालू करने में काफ़ी ज़्यादा कैपिटल लगता है। रिस्क इन्वॉल्व, आपका E Business चालू करने में रिस्क काफ़ी ज़्यादा होता है क्योंकि वहाँ पे कोई पर्सनल कॉन्टैक्ट नहीं होता है, जबकि Traditional Business के अंदर रिस्क कम होता है क्योंकि वहाँ पे पर्सनल कॉन्टैक्ट होता है। Next point, scope of business. Scope मतलब दायरा। देखिए सिंपल बात है, E Business आपको पता है ग्लोबल लेवल पे पहुंच सकता है, इसका दायरा काफ़ी ज़्यादा होता है। अगर आप अच्छे से E Business करेंगे तो आप इंडिया में बैठे बैठे यूएसए, जापान, जर्मनी हर जगह बिजनेस कर सकते हैं। जबकि Traditional Business में प्रॉब्लम यही है कि आपके पास वही घिसे पिटे लोकल कस्टमर ही आने वाले हैं, दूर से कोई आने वाला नहीं है। अगेन लिसन, आप देखिए एक्सप्लेनेशन में आपको मेन चीज़ें अंडरलाइन किया गया, बोल्ड इटैलिक किया गया, आप उसको समझो। E Business के अंदर इंटायर वर्ल्ड आप कवर कर सकते हो, आपका स्कोप बहुत वास्ट है, जितना पंख फैला सकते हो फैला लो, जा सिमरन जी ले अपनी ज़िंदगी। लेकिन Traditional Business में ऐसा नहीं है। Traditional Business के अंदर स्कोप क्या है, बहुत ही लिमिटेड है। आपको एक पर्टिकुलर एरिया, पर्टिकुलर दायरे के अंदर ही बंद के रहना, आप उससे ऊपर नहीं जा सकते। नेक्स्ट, कस्टमर इंटरेक्शन। इंटरेक्शन मतलब आमने सामने मिलना, बातचीत करना। देखिए E Business के अंदर आपके कस्टमर का इंटरेक्शन बिल्कुल भी नहीं पॉसिबल, आप फेस टू फेस बिल्कुल नहीं मिल सकते, बिल्कुल पॉसिबल ही नहीं। जबकि Traditional Business के अंदर वही सड़ी शकल बार बार दिखने वाली है, जितनी बार जाओ दिन भर में चार बार जाओगे चार बार दिखेगा वही, मतलब यहाँ पे face to face communication possible है। Next, physical inspection. Physical inspection पता है, फिजिकल इंस्पेक्शन मतलब चेक करना, टेस्ट करना, देखना। आप जाते हो, आप देखते हो एप्पल वाले के यहाँ एप्पल खरीदते हो पर वो गाड़ी पे से, तो आप क्या करते हैं उसको चेक कर देखते हैं, थोड़ा सा भाई थोड़ा सा काट के दे दे चख लूँ। अंगूर खरीदते हैं आप उसको बोलते हो थोड़ा सा दे दे चख लूँ। लेकिन जब वही चीज़ आप ऑनलाइन खरीदोगे तो क्या आप मॉनिटर चार्ट के देखोगे? पॉसिबल नहीं है। सिंपल सी बात है, सिंपल सी बात है, फिजिकल इंस्पेक्शन ऑनलाइन में पॉसिबल नहीं है, जबकि आप जब Traditional Business में जाते हो तो आप आसानी से फिजिकल चेकअप कर सकते हैं। जैसे एग्जांपल मैं बोलता हूँ कपड़ा, आप ऑनलाइन जाओगे तो आप कपड़े का खाली कलर देख सकते हो, आप कपड़े को टच करके देख नहीं सकते, खींच के देख नहीं सकते कैसा है, कमज़ोर है, मजबूत है, you can not see it. लेकिन Traditional Business में क्या करते हो, आप जाते हो कपड़े को हर तरफ से अल्टी पल्टी करके, घस के, रगड़ के, हर तरह से देखते हो। This is what your traditional business, उसी में ऐसा पॉसिबल है। तो एक बार छोटा सा रिकैप देख लेते हैं इस स्लाइड पे। Scope of business and E business का स्कोप बहुत बड़ा होता है, वर्ल्ड इंटरनेशनल लेवल तक आप कर सकते हैं। Traditional Business का स्कोप बहुत ही लिमिटेड होता है, लोकल एरिया लोकल दायरे में ही आप कर सकते हो। कस्टमर इंटरेक्शन, कस्टमर के साथ इंटरेक्शन मतलब कस्टमर के साथ face to face communication E business में बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है, जबकि आपके Traditional Business में रोज़ रोज़ वही शक्ल देखने को मिलने वाली है। Physical, physical inspection, physical inspection मतलब पर्सनली देखना, टच करना, छूना, यह चीज़ें आपके E Business में पॉसिबल नहीं है, जबकि आप Traditional Business में आराम से आप फिजिकली गुड्स को चेक कर सकते हैं, आराम से बैठ के खींच तान के देख सकते हैं। नेक्स्ट, रिसोर्स फोकस, कहाँ पे ज़्यादा फोकस करते हैं? देखिए E Business डिमांड साइड पे फोकस करता है, मतलब उसका कितना डिमांड है, जबकि Traditional Business सप्लाई साइड फोकस करता है, वो कितना सप्लाई कर सकता है। Again again listen, E business demand पे फोकस करता है कि उसका कितना डिमांड है, जबकि Traditional Business सप्लाई कि वो कितना माल सप्लाई कर सकता है उस पर फोकस करता है। डिलीवरी ऑफ गुड्स, ये देखिए बहुत ईजी टॉपिक है। E Business के अंदर आपको गुड्स का डिलीवरी मिलने में टाइम जाता है। जैसे एग्जांपल मैं बोलता हूँ, एग्जांपल बोलता हूँ, अगर मान लीजिए आपने कोई भी ऑनलाइन मोबाइल आपने ख़रीदा तो उसको आने में दो से चार दिन का टाइम जाएगा, लेकिन वही Traditional Business में आप जाके अगर दुकान से खरीद के लाए तो तुरंत के तुरंत आपको सामान मिलेगा, दो दिन में आप उसको तोड़ फोड़ भी देंगे। सिंपल बात है, वापस मैं रिपीट कर रहा हूँ, E Business में आपको सामान मिलने में टाइम लगता है, it takes time. However when I talk about traditional business, it's you get your goods instantly. Instantly का मतलब होता है तुरंत आपको सामान मिलेगा। यूजेस, यूजेस मतलब ये कहाँ के लिए ज़्यादा यूज़फुल है, मैं बताता हूँ। E Business आपका टाइम बचाता है और पैसा बचाता है। टाइम मतलब आपको जाके घूमने की मार्केट में कोई ज़रूरत नहीं है। जब भी आप बैठे हुए हो, फ्री खाना खा रहे हो, चाय पी रहे हो, नाश्ता कर रहे हो, टीवी देख रहे हो, आप बैठे बैठे मोबाइल पे सर्च करके सेलेक्ट करके आप ऑर्डर दे सकते हैं। आपका बाहर जाने का टाइम बच जाएगा। आप जॉब पे हो, गए इंटरनेट पे आपने सर्च किया, जॉब पे बैठे बैठे आपने ऑर्डर दे दिया, आपका टाइम बच गया। और जो फालतू में आप जाते घूमते आपका पैसा वेस्ट होता वो भी बच गया। तो आपका E Business के अंदर टाइम भी बचता है, पैसा भी बचता है। अगेन I am repeating, आपका E Business के अंदर टाइम भी बचता है, पैसा भी बचता है। जबकि आप Traditional Business की जब बात करो तो इसका बेनिफिट कहाँ होता है, इसका बेनिफिट ज़्यादा होता है बैकवर्ड एरिया, जहाँ पर आज भी इंटरनेट नहीं पहुँचा है। अब वो क्या करेगा, वह इंटरनेट उसके यहाँ नहीं पहुँचा तो वहाँ पे E Business पॉसिबल नहीं है। उनके यहाँ Traditional Business ही आज भी बेटर है, क्योंकि वहाँ पे E Business का कोई वैल्यू नहीं है, दैट इज़ जीरो। सिंपल सी बात है, सिंपल सी बात है, बुढ़े को अखरोट देके क्या फ़ायदा, उसके पास दांत ही नहीं है। तो सेम सिस्टम यहाँ पर है कि E Business कितना भी बड़ा हो जाए, लेकिन जो, जो आपके जो बैकवर्ड एरिया है, जो पिछड़े हुए एरियाज हैं, वहाँ पे पॉसिबिलिटी इनकी नहीं है। तो जहाँ पे डिजिटल, जहाँ पे E Business नहीं पहुँच सकता, वहाँ वो किसके भरोसे है, Traditional Business के भरोसे है। See that It is ancient, ancient मतलब जो आपका पहले से ही चल रहा है वह क्या है आपका traditional business and still in use where the digital network is not reachable. जहाँ पे डिजिटल नेटवर्क नहीं पहुँच सकता, E Business नहीं पहुँच सकता, वहाँ पे कौन काम करता है? Traditional Business काम करता है, क्योंकि E Business आपका हर जगह पहुँचना पॉसिबल नहीं हो पाया है अब तक। सुनिए वापस से एक बार, रिसोर्स फोकस, आपका E Business डिमांड पे कॉन्सेंट्रेट करता है, Traditional Business सप्लाई पे। डिलीवरी टाइम कितना लगता है, आपका E Business में टाइम लगता है, जबकि Traditional Business में तुरंत के तुरंत सामान आपके हाथ में मिलता है। यूसेज, आपका क्या बेनिफिट है, क्या इस्तेमाल है, E Business आपका टाइम बचाता है, पैसा भी बचाता है। जबकि आप बात करेंगे Traditional Business की, तो Traditional Business में जहाँ पर डिजिटल नेटवर्क वगैरह नहीं है, वहाँ पर आज भी Traditional Business ही सक्सेसफुल है। एक्सेसिबिलिटी मतलब आप कब यहाँ पहुँच सकते हैं, आप इसे कब एक्सेस कर सकते हैं। तो याद रखिए E Business twenty four by seven available होता है। ट्वेंटी फोर बाय सेवन मतलब रात को दो बजे याद आया यार, दो दिन के बाद, चार दिन के बाद वाइफ का बर्थडे है, उसको साड़ी गिफ्ट करना है या कोई चीज़ गिफ्ट करना, आप चार बजे रात को उठो, आप ऑर्डर दे दो, कोई दिक्कत नहीं है, चार बजे रात को ऑर्डर प्लेस हो जाएगा। मतलब round the clock twenty four by seven. Sunday को आपको याद आया यार ये सामान शॉपिंग करनी है, आप ऑर्डर दे दो, चलेगा। रात को चार बजे ऑर्डर दे दो, चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जब आप बात करोगे Traditional Business की, आप Traditional Business के टाइम लिमिटेड होते हैं। जैसे एग्जांपल सुबह आठ से लेकर शाम के दस बजे तक या जो भी टाइमिंग रहेगा उसी बीच में आप जा सकते हैं। कहीं कोई दस बजे दुकान खुलती है, कहीं कोई सात बजे दुकान खुलती है। आपको अचानक से रात को याद आया यार चार बजे की यार साड़ी खरीदनी है या अपने लिए शर्ट खरीदना है, जीन्स खरीदना है, या आपको याद आया कि यार वाइफ का बर्थडे उसका साड़ी खरीदना, आप उसको दुकान वाले को कॉल करोगे, भाई मेरे को वाइफ के लिए साड़ी खरीदना, बोले वाइफ तेरी तू संभाल, मैं क्या करूँ, सिंपल बात है। वो बोलेगा भाई मेरी दुकान तो दस बजे ही खुलने वाली हो, उसके पहले तेरे बाप का बर्थडे हो तो भी नहीं आने वाला हूँ, सिंपल बात है यहाँ पर। तो इतना सा फंडा यहाँ पर है कि E Business आपका twenty four by seven available होता है, जबकि Traditional Business का टाइमिंग लिमिटेड होता है, उस लिमिटेड टाइम में ही अवेलेबल होता है। देखिए इसके पहले भी एक स्कोप था, स्कोप ऑफ बिजनेस था। ये स्कोप मतलब उसका लेवल कितना है, उसकी कैपेसिटी कितनी है, वो स्कोप है। देखिए एक बिजनेस जो है उसका स्कोप अगर आप ऑनलाइन जाते हैं तो आपके पास बहुत ज़्यादा स्कोप हो जाता है, लेकिन जब आप Traditional Business में जाते हैं तो आपका स्कोप बहुत ही लिमिटेड हो जाता है। कैसे, मैं एग्जांपल देता हूँ। आप अगर ऑनलाइन बिजनेस करते हो तो आप ज़्यादा बिजनेस कर सकते हो, कई देशों में एक साथ बिजनेस कर सकते हो। लेकिन वहीं पे मान लीजिए आप Traditional Business करते हैं तो आप एक साथ में कई जगह बिजनेस नहीं कर सकते। मैं एग्जांपल देता हूँ, मान लीजिए आप ऑनलाइन पिज़्ज़ा डिलीवरी वगैरह काम चालू करते हैं, एक साथ में आप कई एरिया कवर कर सकते हो, कई कई जगह पे काम देख सकते हो। लेकिन अगर वहीं पे आपने एक पर्सनली एक दुकान चालू करके बैठ गए तो आप कई जगह पे काम नहीं देख सकते। See that scope. More business can be done easily without any hassle. Hassle मतलब रुकावट। आप बिना किसी रुकावट के ज़्यादा से ज़्यादा बिजनेस कर सकते हैं अगर आप E Business करेंगे। लेकिन Traditional Business it is difficult to perform more business in this मॉडल। आप इसमें बहुत ज़्यादा बिजनेस नहीं कर सकते। जैसे एग्जांपल मैं बोलता हूँ, ऑनलाइन लेक्चर मैं जो ले रहा हूँ तो इसमें मैं एक साथ बहुत सारा बच्चों का, हज़ारों बच्चों का भी लेक्चर एक साथ ले सकता हूँ। आई मीन हज़ारों बच्चे एक साथ वीडियो देख सकते हैं। बट अगर मैं Traditional Business की बात करूँ तो इतना ज़्यादा पॉसिबल नहीं है। बहुत होगा पचास, साठ, सौ, डेढ़ सौ बच्चे, उससे ज़्यादा पॉसिबल नहीं होता है। तो सेम चीज़ यहाँ पे अगर आप E Business करेंगे तो एक साथ में आप बहुत बिजनेस कंडक्ट कर सकते हैं, लेकिन आप Traditional Business करेंगे तो आप उसके अंदर बहुत ज़्यादा बिजनेस एक साथ में परफॉर्म नहीं कर पाएंगे। तो वापस से मैं एक बार आता हूँ, छोटा सा recap. Accessibility twenty four by seven E business, traditional business में लिमिटेड टाइम होता है, स्कोप E Business में ज़्यादा होता है, Traditional Business में कम होता है। I hope you have enjoyed and learn many thing from this video, and if you have any doubt और confusion you can put in the comment, I will solve that. And if you have any suggestion, that also put in the comments. I will improve from next video. Thank you very much to all of you for watching the video.